सुलेमान के मंदिर से आज के मसीही का क्या संबंध है? आप कहेंगे कि भाई सुलेमान का मंदिर तो यहूदियों का मंदिर था, उससे आज के मसीही का भला क्या संबंध हो सकता है? लेकिन संबंध है, आत्मिक संबंध। सुलेमान का मंदिर एक अति सुंदर भव्य इमारत थी जिसको परमेश्वर का भवन भी कहा जाता था। इसलिए पुराने नियम में सुलेमान का मंदिर एक चित्र था परमेश्वर के राज्य का, और परमेश्वर के राज्य से हर मसीही का संबंध होता है। परमेश्वर का राज्य कब आएगा? परमेश्वर के राज्य मतलब यीशु का राज्य, यीशु के राज्य की शुरुआत आज से 2000 साल पहले हो चुकी है, एक मसीह के अंदर भी और इस संसार में भी। कब? जब यीशु ने अपना बलिदान दिया था क्रूस पर और चर्च की स्थापना हुई थी, तब से यीशु के राज्य की शुरुआत हो चुकी है, एक मसीह के अंदर भी और इस संसार में भी। लेकिन यीशु का राज्य पूरा तब होगा जब यीशु का दूसरा आगमन होगा और यीशु पृथ्वी पर अपने 1000 साल का राज्य कायम करेगा। तब तक यीशु के राज्य का काम चलता रहेगा, अर्थात परमेश्वर के भवन का निर्माण चलता रहेगा। तो सुलेमान के मंदिर का निर्माण कैसे हुआ था? पहला राजा 6:7 कहता है, और बनते समय भवन ऐसे पत्थरों का बनाया गया जो वहां ले आने से पहले गढ़ कर ठीक किए गए थे, और भवन के बनते समय हथौड़े, वसूली या किसी प्रकार के लोहे के औजार का शब्द कभी नहीं सुनाई पड़ा। इस आयत का क्या महत्व है, मैं समझाता हूं। तो यह आयत कहती है कि भवन तो बना, लेकिन वहां पर किसी भी औजार का, हथौड़े, वसूली या किसी प्रकार के औजार का शब्द कभी सुनाई नहीं पड़ा। तो बना कैसे? सुलेमान का मंदिर कोई साधारण मंदिर नहीं था। सुलेमान परमेश्वर यहोवा का सच्चा भक्त था और चाहता था कि परमेश्वर का मंदिर सबसे अनोखा और अद्भुत बने। पहला राजा 5:15 से 16 कहता है, और सुलेमान के 70,000 बोझ ढोने वाले और पहाड़ पर 80,000 वृक्ष काटने वाले और पत्थर निकालने वाले थे। इनको छोड़ सुलेमान के 3,300 मुखिए थे, सुपरवाइजर्स, जो काम करने वालों के ऊपर थे। सुलेमान का मंदिर आज से लगभग 3000 साल पहले बनाया गया था और उस समय के मापदंड के आधार पर, by the standards of those times, सुलेमान का मंदिर इंजीनियरिंग की महारत का एक बेमिसाल नमूना था जो विश्वविख्यात था। It was world famous.
अब आज के समय में आमतौर पर क्या होता है, जब भी कोई इमारत यानी बिल्डिंग खड़ी की जाती है तो उसके निर्माण के समय बहुत शोर होता है। छैनी हथौड़े का, आरी का, वसूली का, टाइल काटने का, कंक्रीट मिक्सर यानी सीमेंट और रोड़ी मिलाने की मशीन का इत्यादि। अभी हमारे घर के चारों तरफ पिछले चार साल से बिल्डिंगें बन रही हैं, तो रोज़ बहुत शोर होता है। और हर नई बिल्डिंग जो आज बनती है आज के ज़माने में, उसमें बहुत शोर होता है। लेकिन सुलेमान नहीं चाहता था कि जिस स्थान पर परमेश्वर का भवन बने वहां किसी भी प्रकार का शोर शराबा हो या वहां पर कोई भी लोहे का औजार इस्तेमाल हो, क्योंकि सुलेमान उस स्थान को बहुत पवित्र मानता था। इसलिए उसने आज्ञा दी कि परमेश्वर के मंदिर के लिए जितना भी पत्थर या लकड़ी चाहिए वो भवन के निर्माण स्थल से दूर बिल्कुल सही नाप से काटे और तैयार किए जाएं और तब वे मंदिर के निर्माण स्थल पर लाए जाएं, ताकि निर्माण स्थल पर लाने के बाद उन पर कोई औजार ना चलाए जाएं, केवल उनको अपनी अपनी जगह पर फिट किए जाएं भवन के नक्शे के आधार पर। मतलब ये कि परमेश्वर के मंदिर का निर्माण बिल्कुल शांति और खामोशी से किया जाए। अब मंदिर के लिए लकड़ी तो लबानोन से आई थी, लेबनान जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, लेकिन मंदिर के लिए भारी भरकम विशालकाय पत्थर यरूशलेम की उत्तरी दीवार की पहाड़ियों के नीचे पत्थरों की खान से काट काट कर निकाले गए थे। सन 1535 में एक अन्य बादशाह सुलेमान ने इन पहाड़ियों में एक द्वार बनवाया। पत्थरों की खान को अंग्रेजी में क्वेरी कहते हैं, जहां से पत्थर काट काट कर निकाला जाता है। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये वही स्थान है जहां से आज से 3000 साल पहले सुलेमान के मंदिर के लिए पत्थर काट काट कर ले जाया गया था। इन खानों में बहुत अंधेरा होता है। कुछ जगहों पर तो पत्थरों को काट कर निकाल ले जाने के निशान आज भी दिखाई देते हैं। पहला राजा पांच सत्रह कहता है, फिर राजा की आज्ञा से बड़े बड़े अनमोल पत्थर इसलिए खोदकर निकाले गए कि भवन की नींव गढ़े हुए पत्थरों से डाली जाए। और सुलेमान के कारीगरों और हीराम के कारीगरों और गबालियों ने उनको गढ़ा और भवन के बनाने के लिए लकड़ी और पत्थर तैयार किए। सुलेमान के मंदिर की अद्भुत सुंदरता और उसका शांत और खामोश एकत्रीकरण चिन्ह है उस आत्मिक मंदिर का जिसका निर्माण आज पवित्र आत्मा कर रहा है। कैसे? इफिसियों का दो उन्नीस से बाईस कहता है, जिसमें पौलुस ने कहा, इसलिए तुम अब विदेशी और मुसाफिर नहीं रहे, परंतु पवित्र लोगों के संगी स्वदेशी और परमेश्वर के घराने के हो गए। और प्रेरितों और भविष्यद्वक्ताओं की नींव पर, जिसके कोने का पत्थर मसीह यीशु आप ही है, बनाए गए हो, जिसमें सारी रचना एक साथ मिलकर प्रभु में एक पवित्र मंदिर बनती जाती है, जिसमें तुम भी आत्मा के द्वारा परमेश्वर का निवास स्थान होने के लिए एक साथ बनाए जाते हो। तो यहाँ बात हो रही है परमेश्वर के भवन अर्थात चर्च की, जो परमेश्वर का राज्य है। तो इन आयतों में बताया जा रहा है कि कोई भी इमारत जब बनती है तो सबसे पहले उसका फाउंडेशन, उसकी आधारशिला और उसकी बुनियाद बनती है। तो यहाँ पर ये जो परमेश्वर का राज्य है, यानी परमेश्वर का जो भवन है, उसका कोने का पत्थर जो है वो यीशु मसीह है। कोने का पत्थर वो होता था जिसको सबसे पहले रखा जाता है और उसी के नाप के आधार पर बाकी पत्थर लगाए जाते थे। तो यीशु हुआ हमारे कोने का पत्थर, और जो बुनियाद है, जो फाउंडेशन है, वो प्रेरितों और भविष्यद्वक्ताओं ने जो कुछ भी सिखाया पुराने नियम में, नए नियम में, वो हमारा आधार बना, फाउंडेशन, बुनियाद इस इमारत की जो परमेश्वर का राज्य है। और हम लोग उसमें फिट किए जाएँगे एकदम भली भांति। जहाँ हमें फिट होना है, हमें उस इमारत में बिल्कुल फिट किया जाएगा। लेकिन परमेश्वर के राज्य में हमें अपनी जगह पर फिट करने से पहले हमें तैयार कहाँ किया जाता है? परमेश्वर के इस आत्मिक मंदिर में हर मसीही एक बहुमूल्य पत्थर है, अ प्रेशियस स्टोन, जो इस संसार के पत्थर की अंधेरी खानों से काट काट कर अलग किया जाता है। मतलब ये संसार जिसका ईश्वर शैतान है, जैसा दूसरे कुरिन्थियों के चार चार में लिखा है, जिसकी वजह से सारा संसार आज पाप के अंधकार में डूबा हुआ है, हम सब भी पहले उसी अंधेरे संसार का हिस्सा थे। फिर पवित्र आत्मा ने हमें निरुत्तर किया, कन्विक्ट किया और हमें संसार से काटकर अलग कर दिया ताकि हम परमेश्वर के राज्य का हिस्सा बन सकें। ठीक वैसे ही जैसे मंदिर के पत्थरों को खानों के भीतर की पहाड़ियों से काटकर अलग कर दिया गया था परमेश्वर के भवन के निर्माण के लिए। लेकिन पत्थरों को काटकर अलग करने के बाद उन्हें सीधा मंदिर के कार्यस्थल पर नहीं ले जाया गया था, बल्कि उनकी कटाई, छिलाई और पॉलिश होती थी और उन्हें बिल्कुल उसी नाप का बनाया जाता था जिससे वे सीधा जाकर मंदिर के भवन में अपनी अपनी जगह पर फिट हो जाएँ। मतलब कटाई छिलाई में जो शोर होता था वो खानों के अंदर ही होता था, पत्थर के खानों के अंदर, पहाड़ियों के नीचे, मंदिर के निर्माण स्थल पर नहीं, बाहर किसी को पता ही नहीं चलता था।
इसीलिए परमेश्वर का मंदिर बिल्कुल शांति से और खामोशी से बना। ठीक ऐसे ही जब हम संसार से काट कर अलग कर दिए जाते हैं तो पहले हमें काट छील कर हमारा एक नया चरित्र तैयार किया जाता है इसी संसार में। यहाँ पर हमें तैयार किया जाता है जो परमेश्वर के राज्य के लिए एकदम उपयुक्त हो, ऐसा चरित्र हमें दिया जाता है, एकदम फिट हो। और हमारी कटाई छिलाई अर्थात हमारी ट्रेनिंग ठीक उसी नाप से होती है जिस नाप से हमें परमेश्वर के राज्य में फिट किया जाएगा। लेकिन ये जो कार्य हो रहा होता है, अर्थात हमारी कटाई छिलाई, ये बाहर से किसी को दिखाई नहीं देती, बाहर कोई शोर नहीं होता, ये कार्य हमारे अंदर चल रहा होता है। रोज प्रभु हमें तैयार कर रहा होता है पवित्र आत्मा और वचन के द्वारा, रोज वो हमें तैयार करता है ताकि अपने राज्य में वो हमें सही स्थान पर फिट कर सके। मतलब ये कि हमारे अंदर जब हम संसार में रहते थे तो बहुत सी बुराइयाँ थी, और जब हमने परमेश्वर की वो बुलाहट स्वीकार की और हमें काट कर अलग कर दिया गया तो हमें परमेश्वर उन बुराइयों से दूर करने लगता है। किसी भी तरह की हो सकती हैं वो बुराइयाँ, जैसे कि व्यभिचार या नशा करना, जुआ खेलना, गाली गलौज, लड़ाई झगड़ा, गुस्सा करना, ऐसे बहुत सी बुराइयाँ जो हमारे अंदर थी और हर सांसारिक मनुष्य में होती हैं। परमेश्वर काट काट के हमें वहाँ से अलग करता है धीरे धीरे। तो ये जो प्रक्रिया होती है इसमें बहुत दर्द होता है हमें, क्योंकि हम लोग संसार में इतने ढल चुके थे, वी वर सो कंडीशन्ड कि हम संसार से जल्दी निकलना नहीं चाहते थे। भले ही हम निरुत्तर हो गए थे पवित्र आत्मा के सामने और हमने अपनी मंजूरी दी कि परमेश्वर मुझे तेरे राज्य में आना है, लेकिन संसार से निकलना हमारे लिए इतना आसान नहीं था। बहुत सी जगहों पर हमारी जो बुराइयाँ थी वो संसार से जुड़ी हुई थी। तो परमेश्वर धीरे धीरे करके हमें वहाँ से काट के अलग करते जाता है। हम अपनी इच्छा से एकदम से अलग नहीं होते हैं। परमेश्वर धीरे धीरे हमें समझाता है, सिखाता है, ट्रेनिंग करता है हमारी, तब हमें अलग करता है वहाँ से। वो हमारे जीवन में ऐसी ऐसी सिचुएशंस यानी परिस्थितियाँ लेके आता है जिनके द्वारा वो हमें सिखाता है कि उसका राज्य क्या है और हम संसार से कैसे अलग हो सकते हैं धीरे धीरे करके। वो हमारी आत्मा को सिखाता है। जब हम संसार से काट कर अलग कर लिए जाते हैं तो क्या होता है? संसार हमें त्याग देता है, हमें निकम्मा कहता है, अधर्मी कहता है कि भाई इसने तो अपना धर्म छोड़ दिया, ये तो यीशु के पीछे चला गया। ऐसे सब सुनने को मिलता है हमें। अब देखा जाए तो पत्थर अपने आप में निर्जीव होता है, उसमें कोई जीवन नहीं होता। वो स्वयं अपने आप को पहाड़ से अलग नहीं कर सकता। ऐसे ही मनुष्य भी होता है। मनुष्य की आत्मा मृत होती है जब से वो जन्म लेता है इस पृथ्वी पर, जैसे बाइबल सिखाती है, निर्जीव होती है, उसमें कई पाप होते हैं जो आदम से आए।
आदम का जो पापी स्वभाव हर बच्चे में होता है तो उसमें शुरू से पाप होता है। जो जैसे जैसे वो बढ़ता जाता है उसके पाप भी बढ़ते जाते हैं। मनुष्य अपने आप को संसार से अलग नहीं कर सकता। स्वयं परमेश्वर ही धीरे धीरे करके संसार से उसे अलग करता है। और जब मनुष्य संसार से अलग होकर परमेश्वर के राज्य में आ जाता है तो उसमें जीवन आ जाता है, लाइफ आ जाती है। He becomes a living stone, जीवता पत्थर बन जाता है वो। तब वो मनुष्य की जाति से निकलकर परमेश्वर की संतान कहलाता है। परमेश्वर जिसमें जीवन है। पहला पतरस दो तीन से पांच कहता है, यदि तुमने प्रभु की कृपा का स्वाद चख लिया है, उसके पास आकर जिसे मनुष्यों ने तो निकम्मा ठहराया, परंतु परमेश्वर के निकट चुना हुआ और बहुमूल्य जीविता पत्थर है यीशु मसीह, उसके पास आओ। तुम भी आप जीविते पत्थरों के नाई आत्मिक घर बनते जाते हो। तो जब आप उस जीविता पत्थर यीशु मसीह जो बहुमूल्य पत्थर है, चीफ कॉर्नर स्टोन, उसके पास जब आप आते हैं तो आप भी जीवित पत्थर बन जाते हैं और उसके नाई आत्मिक घर बनते जाते हैं, जिससे याजकों का पवित्र समाज बनकर, याजक कौन? हर एक मसीही विश्वासी नए नियम में वो याजक है। ऐसे आत्मिक बलिदान चढ़ाओ जो यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर को ग्रहण हो। तो इस तरह हर उस मनुष्य को जो परमेश्वर की बुलाहट स्वीकार कर लेता है और अपने पापों से मन फिराकर यीशु के बलिदान को स्वीकार कर लेता है, जो यीशु ने हमारे पापों का दंड भुगतने के लिए क्रॉस पर दिया आज से 2000 साल पहले, जब वो उसे स्वीकार कर लेता है और वो मनुष्य यीशु को अपना एकमात्र परमेश्वर और उद्धारकर्ता स्वीकार करके उसके बताए मार्ग बाइबल पर चलने को तैयार हो जाता है, उसको परमेश्वर इस संसार से काट कर अलग कर देता है और अपने राज्य के लिए तैयार करना शुरू कर देता है। तो इस तरह परमेश्वर का राज्य अर्थात परमेश्वर का मंदिर बहुत शांति से और खामोशी से तैयार हो रहा है। छैनी, हथौड़ा, आरी और दूसरे लोहे के औजार कहीं ना कहीं विद्रोह और कलह के चिन्ह हैं, कंटेंशन। इसीलिए सुलेमान नहीं चाहता था कि मंदिर के निर्माण स्थल पर इनका इस्तेमाल किया जाए। अब देखा जाए तो जहां आज चर्चों के लीडरों के बीच जहां प्रेम और शांति और मिलनसारिता होनी चाहिए, वहां आज बहुत से चर्चों में लीडरों में आपसी फूट है, कलह है और मनमुटाव है। यह बहुत खेद की बात है, क्योंकि परमेश्वर का भवन इस तरीके से खड़ा नहीं किया जाता। परमेश्वर का मंदिर शांति और खामोशी अर्थात नम्रता और प्रेम से खड़ा किया जाना चाहिए।
बाइबल ये भी सिखाती है कि हर मसीही विश्वासी परमेश्वर का मंदिर है। पहले कुरिन्थियों का तीन सोलह कहता है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है? मतलब परमेश्वर ना केवल सच्चे मसीहियों के द्वारा अपना राज्य खड़ा कर रहा है, बल्कि वो सच्चे मसीहियों के अंदर भी अपना राज्य बना रहा है। कैसे? अपने वचन से। परमेश्वर जो पवित्र आत्मा के रूप में हर मसीह के अंदर बसता है, वो शांति और खामोशी से अपना कार्य कर रहा है मसीह के अंदर। बाहर से परमेश्वर उस मसीही पर छैनी हथौड़ा और दूसरे औजार चला रहा है। बाहर से मतलब परिस्थितियाँ लाके दे रहा है, इसी संसार में रहते हुए अलग-अलग तरीके से सिचुएशंस आती है हमारे जिंदगी में, हमारी परीक्षा ली जाती है, सब बाहर से हो रहा है, भिन्न भिन्न हालात लाकर वो हमारा चरित्र निर्माण कर रहा है, लेकिन अंदर से वो मसीही खामोशी से बदलता जा रहा है, विद साइलेंस। उसका चरित्र यीशु के जैसे होता जा रहा है। धीरे धीरे वो सांसारिक स्वभाव से निकलकर परमेश्वर के स्वभाव में ढलता जा रहा है। परमेश्वर को पता है कि उसके मंदिर में कौन सा पत्थर कहां फिट होगा। केवल परमेश्वर जानता है कि उसमें कितना समय लगेगा। लेकिन पुराने नियम से हमें एक बात तो जरूर समझ में आती है, और वह यह है कि जब परमेश्वर का मंदिर तैयार होगा तो उसका वैभव, उसकी महिमा अद्भुत होगी। अर्थात यीशु के राज्य की महिमा किसी भी सांसारिक राज्य से बहुत उत्तम होगी। जो भी सुलेमान के मंदिर को बनता हुआ देखता था पुराने नियम में, वो आश्चर्य करता था कि इतना विशाल और खूबसूरत मंदिर दिनों दिन बढ़ता जा रहा है, बिना किसी आवाज के, बिल्कुल खामोश, शांति के साथ था। ऐसे ही परमेश्वर का राज्य भी होगा यीशु के दूसरे आगमन पर। आज हम सब पत्थर अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से तैयार किए जा रहे हैं यीशु के राज्य में अपनी अपनी जगह फिट होने के लिए। कोई किसी देश में है तो कोई किसी देश में है। लेकिन ऐसा समय आएगा जब यीशु हम सबको इकट्ठा कर लेगा अपने राज्य में, और जो भी उसके राज्य की महिमा देखेगा वो सोचेगा कि इतना सुंदर, इतना प्रभावशाली राज्य कब और कैसे बन गया, बिल्कुल शांति और खामोशी से। आमीन।